आज मैं जिस एनिमे के बारे में बात करने जा रहा हूँ वो मेरे लाइफ का अभी तक का देखा हुआ सबसे ज़्यादा मैच्ड अप एनिमे है और मुझे नहीं लगता कि यार इससे ज़्यादा मैच्ड अप एनिमे एग्जिस्ट करता है। और अगर तुमने अब तक एनिमे नहीं देखा है तो भाई यार बहुत सही कर रहे हो भाई, करते रहो। But if you want to become a top G, तुम पॉपुलेशन के टॉप 1% में आना चाहते हो तो तुम्हें ये एनिमे देखना ही होगा। By the way, top G का मतलब क्या होता है?
शीर्ष जी।
टॉप गैंगस्टर? अरे यार ये सब नहीं बनना मुझे। ओह, दूसरी वेबसाइट भी है। Top G refers to someone who is capable in all realms. Yes, यही सुनना था मुझे। We will go with this. Shoujo tsubaki एक ऐसा एनिमे जो पूरे वर्ल्ड में बैन है और इस एनिमे में वो सब कुछ है जो तुम नहीं देखना चाहोगे। मुझे ये बताते वक्त भी अजीब सा लग रहा है कि ये एनिमे कितना ज़्यादा गोर, वायलेंस और ऐसी कई चीज़ें जिसके बारे में मैं यहाँ पे बात भी नहीं कर सकता। The story line is so disturbing कि लोगों ने यार इसकी कैसेट को तोड़ दिया था, जला दिया था। सो तुम्हें आइडिया लग गया होगा कि ये एनिमे कैसा होने वाला है। कैसेट इसलिए क्योंकि ये एनिमे 1992 का है, तो आज से ऑलमोस्ट ये एनिमे 30 साल पुराना है। बट इसमें ऐसी चीज़ें हैं जो अभी तक इसे इतना अलग बनाती है। I know अब तुम्हें इस एनिमे को और ज़्यादा देखने का मन कर रहा होगा, तो मैं अब इस एनिमे का यहाँ पे ओवरव्यू बताने वाला हूँ, तुम स्टोरी ही समझ लो। और स्पेशली यहाँ पे हम इसके एंडिंग के बारे में बात करेंगे क्योंकि इसकी एंडिंग ऐसी है कि भाई यार ये क्या हो गया। सो अगर तुम्हें डिस्टर्बिंग स्टोरी नहीं पसंद, I mean किसे ही होती है, मेरे कहने का मतलब है कि अगर तुम्हें डार्क कंटेंट नहीं पसंद है तो तुम इस वीडियो को बंद कर सकते हो। एंड ये एक 45 मिनट की एनिमे मूवी है जिसमें राइटर ने हमें इसे 3 पार्ट में दिखाया है। नहीं, इस एनिमे का कोई सेकंड और थर्ड पार्ट नहीं है। 45 मिनट में ही there are 3 faces और सबका नाम उस फेस को बहुत अच्छे तरीके से बताता है। So now let's start the story. ये स्टोरी सेट है 1920s में, जहाँ एक 12 साल की लड़की मिदोरी टोक्यो के स्लम एरिया में फूल बेचती है, जिससे उसे पैसे मिले और वो अपनी बीमार मॉम की मदद कर सके। पर ऐसे ही एक दिन एक बंदा आकर मिदोरी की मदद करता है और उसे कहता है कि अगर तुम्हें कभी मदद की जरूरत पड़े तो तुम इस एड्रेस पे आ सकती हो। मिदोरी उस दिन काफ़ी खुश होती है क्योंकि उसकी आज एक अच्छे आदमी से मुलाकात हुई होती है। लेकिन जब वो अपने घर पहुंचती है तो वो देखती है कि उसकी मॉम मर चुकी होती है और ऐसा हुए काफ़ी दिन हो चुके होते हैं और उनकी बॉडी को चूहे खा रहे होते हैं। और यार ये सीन बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग था। मिदोरी के डैड उनकी फैमिली को पहले ही छोड़ के जा चुके थे, तो अब एक 12 साल की लड़की जो पूरी तरह से अकेले हो चुकी है, उसके पास उस एड्रेस पे जाने के अलावा और कोई भी चॉइस नहीं है। और अब यहाँ से मिदोरी की लाइफ पूरी तरह से बदलने वाली थी। जब मिदोरी उस एड्रेस पे पहुंचती है तो उसे पता चलता है कि वो जगह एक सर्कस ग्रुप है और कोई चॉइस ना होने की वजह से उसे मजबूरी में वो ज्वाइन भी करना पड़ता है। पर यहाँ के मेंबर्स इतने ज़्यादा बेकार और क्रीपी हैं कि यार उनकी हरकतों से तुम उन्हें पहले ही पसंद नहीं करोगे। और ये लोग मिदोरी को बहुत ज़्यादा अब्यूज़ करते हैं, फिजिकली, सेक्सुअली, मेंटली, और उसे ऐसी चीज़ें दिखाते हैं जो एक बच्चा तो छोड़ो यार एक बड़ा भी नहीं देखना चाहेगा। और इतना सा फेस करने के बाद यार मिदोरी वापस टोक्यो जाना चाहती है, बट ये लोग उसे नहीं जाने देते। एंड एक सीन है अबाउट डॉग्स जो बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग है और सैड सीन भी है। सो अगर तुम्हें जानवरों से थोड़ा भी प्यार है ना तो भाई यार वो सीन स्किप कर देना। आगे जैसे जैसे स्टोरी बढ़ती है एक पॉइंट ऐसा आएगा जब तुम्हें ये कैरेक्टर भी इतने बुरे नहीं लगेंगे। अब तुम सोच रहे हो कि यार ऐसा क्या हूँ भाई, इन्होंने तो बहुत गलत काम किया है ना, बट यार ये तुम्हें सिर्फ एनिमे देखने के बाद ही पता चलेगा। मिदोरी धीरे धीरे इस एनवायरनमेंट को एक्सेप्ट कर लेती है और उसे अब लगता है कि शायद उसे अब अपनी पूरी ज़िंदगी ऐसे ही बितानी होगी। And the first chapter ends.
सेकंड फेज का नाम है a dwarf emerges from the dark. Now इस सर्कस ट्रूप में एक डार्फ मैजिशियन आता है। डार्फ वो लोग होते हैं जिनकी हाइट नॉर्मल एडल्ट के कंपैरिजन में काफ़ी छोटी रह जाती है। सो ये मैजिशियन बहुत ज़्यादा ही अच्छा मैजिक करता है। इनका शो देखने यार बहुत से लोग आते हैं एंड the best part इसकी ये मिदोरी की मदद करता है, एक्चुअल मदद। वो उसे बाकी मेंबर से बचाता है, अपनी मैजिक ट्रिक में इन्वॉल्व करता है, जिससे मिदोरी भी काफ़ी पॉपुलर हो जाती है। यहाँ तक कि उसे एक्ट्रेस बनने का भी ऑफर आता है, बट मैजिशियन इस ऑफर को मना कर देता है क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि अगर मिदोरी एक्ट्रेस बन गई तो वो उससे दूर हो जाएगी। बट मिदोरी को ये ऑफर एक्सेप्ट करना होता है। बट समहाउ यार मैजिशियन एंड में उसे मना ही लेता है और उसके बाद वो मैजिशियन परफॉर्म करने जाता है। बट ऑडियंस में से दो लोग उसकी हाइट का मजाक उड़ा देते हैं, जिससे वो इतना गुस्सा होता है कि वो वहाँ पर खड़े सभी लोगों को एक्सप्लोड कर देता है। और ये सीन एनिमे से ज़्यादा लाइव एक्शन में ब्रूटल था एंड I don't know कि यार इस एनिमे का लाइव एक्शन क्यों है और मैंने क्यों देख लिया। बट तुम अगर थोड़े से भी सेंसिटिव हो ना तो भाई तुम्हारी आंखें अपने आप ही बंद हो जाएगी। बट इसके बाद मैजिशियन सबको बाद में ठीक भी कर देता है और इस सर्कस ट्रूप को क्विट कर देता है। And second chapter of the story ends here. और अब the third and the last part of the story starts, जो है under the cherry blossom. Circus troupe का जो लीडर होता है वो सारे पैसे लेके भाग चुका होता है और सारे मेंबर्स परेशान हो रहे होते हैं। लेकिन मिदोरी और मैजिशियन अपना सामान पैक कर रहे होते हैं to start their new life and surprisingly सब उन्हें अच्छी तरीके से बाय कर रहे होते हैं, एज if उन्हें अब अपनी गलतियां रियलाइज हो चुकी होती है। मिदोरी एंड मैजिशियन स्टेशन पे खड़े होते हैं एंड मैजिशियन कहता है कि यार वो भी एक चीज लेकर आता है, बट मैजिशियन को रास्ते में एक सीरियल किलर मार देता है। मिदोरी कुछ समय वेट करने के बाद उसे ढूंढने जाती है, जहां से सर्कस ट्रूप के सारे मेंबर मिदोरी की तरफ देख के हंस रहे होते हैं और एंड में मिदोरी उसी पॉइंट पर आ जाती है जहां से उसने शुरुआत की थी। अब ये चीज़ एनिमे में तो नहीं है बट ऑनलाइन है कि in the end she committed, जो कि एक्चुअली इसे बहुत ज़्यादा डार्क एंड डीप एनिमे बनाता है। बट the question इसके क्या यार इस एनिमे को बनाने की रियल में ज़रूरत थी? I think यार इसका आंसर हाँ या ना में देना काफ़ी मुश्किल है, बट मेरे हिसाब से ये हमारे वर्ल्ड की डार्क साइड को बहुत अच्छे तरीके से दिखाता है। जिन लोगों का कोई नहीं होता उनको कैसी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है और जस्ट अपने बेसिक सर्वाइवल के लिए वो ऐसी चीज़ों में फंस जाते हैं जहाँ से निकलना शायद ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। और ये सिर्फ लड़कियों के लिए नहीं यार, लड़कों के लिए भी है। सर्कस ट्रूप में एक लड़का भी था जो अब्यूज हो रहा था और वो मेंटली अनस्टेबल हो चुका था। और जो स्टोरी मैंने भी बताई यार वो बहुत ज़्यादा लाइट है कंपेयर टू जब तुम इस एनिमे को खुद देखोगे। I even skipped a part of second phase क्योंकि वो करेक्टर अटैचमेंट वाला पार्ट और वो बताने से इतना इंपैक्ट नहीं होगा जितना कि तुम्हें खुद देख के पता चलेगा। और इसके एंडिंग के लिए मेरे पास एक खुद की भी थ्योरी है कि शायद इतने प्रेशर के बाद मिदोरी अपनी मेंटल स्टेबिलिटी खो चुकी थी और वो ये सब इमेजिन कर रही थी कि शायद उसे कोई बचाने आएगा और उसने उस मैजिशियन को इमेजिन किया। बट काफ़ी सारे इवेंट्स होने की वजह से मैं इसे पूरी तरीके से सही भी नहीं मानता। तो बस यार यही था इस वीडियो में। तो क्या तुमने ये एनिमे देखा है, और अगर नहीं देखा तो क्या तुम अब इस एनिमे को देखोगे या नहीं यार, ये ज़रूर बताना। ओवरऑल वीडियो कैसी लगी प्लीज़ टेल मी, क्योंकि यार ऐसी वीडियो मैं पहली बार बना रहा हूँ। और अगर तुम्हें लगता है कि तुम इस वीडियो का थंबनेल इसके करंट थंबनेल से बेटर बना सकते हो, जो कि ऑफकोर्स तुम बना सकते हो, तो please message me on my Instagram, नाम आ गया होगा। I know काफ़ी डार्क वीडियो हो गई है, सो चिल करने के लिए भाई तुम इंस्टा पे आ सकते हो। और वीडियो का लाइक है मैं 250 लाइक्स का, और बाकी चैनल पे नहीं होते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लेना ऐसे वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा सायोनारा, बाय।